आज हम 50 ग्राम पनीर से ऐसी लाजवाब मिठाई बनाएंगे, आप बाज़ार से मिठाई लाना भूल जाएंगे, क्योंकि दिवाली और करवा चौथ आ रहे हैं तो उन पे स्वीट तो बनती है।
मैंने यहाँ पे 50 ग्राम पनीर लिया है। अब इसको कद्दूकस कर लेंगे। मैंने बिल्कुल बारीक वाला कद्दूकस लिया है, तो इसको पनीर को हम कस लेंगे। तो मैंने यहाँ पे सारा पनीर कस लिया है। तो आज हम पनीर की ऐसी लाजवाब मिठाई बनाएंगे जिसे आप देखते ही तुरंत बनाने दौड़ोगे। तो पनीर को साइड में रखा। अब लिया है मिक्सी का जार, उसमें आधा कप चीनी डाला है। आप चीनी की जगह खांड बूरा भी ले सकते हो। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पाँच काजू। हम सिर्फ पाँच काजू ही डालेंगे, आप ज़्यादा डालना चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हो। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधा चम्मच इलायची का पाउडर। आपके पास इलायची का पाउडर नहीं है तो आप साबुत दो इलायची भी डाल सकते हो। अब मैं यहाँ पे डालूँगी एक पिंच येलो फूड कलर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें मिठाई में तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और आप इसमें पिस्ता भी डालना चाहें तो पिस्ता भी डाल सकते हैं। ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद के अनुसार डाल सकते हो। अब इसे हम बारीक पीस लेंगे। हमको इसका बिल्कुल बारीक पाउडर बनाना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने बिल्कुल बारीक पाउडर बना लिया है। अब एक बाउल लेंगे, इसमें जो हमने चीनी का पाउडर बनाया है वो डाल देंगे। अब हम बाउल को साइड में रखेंगे और दोबारा से सेम मिक्सी का जार ले लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक कप नारियल का बुरादा। इसे डिस्केट नारियल भी बोलते हैं। ये आपको ग्रोसरी की दुकान पे इजीली मिल जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप नारियल को कद्दूकस करके भी ले सकते हो, जो गिरी आती है। यहाँ पे मैंने आधा कप milk powder डाला है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसके बगैर भी मिठाई बना सकते हो। अब इसको भी हम बारीक पीस लेंगे। हमने इसको बारीक पीस लिया है और जो हमने चीनी डाली थी उसी बाउल में ये पाउडर भी डाल देंगे।
आज हम बना रहे हैं पनीर kaju roll, जो बाज़ार में हज़ार से बारह सौ रुपये किलो मिलते हैं और घर पे इसे इजीली बना सकते हो। बाउल में जो मिश्रण था उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हमने जो पनीर घस के रखा था वो भी इसमें डाल देंगे। अब यहाँ पे लिया है दो से तीन चम्मच दूध, जो ज़रूरत के अनुसार डाल देंगे। पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं पनीर को इसमें। आज हम बिना मावा, बिना चाशनी, बिना घी के बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत ही टेस्टी मिठाई बना रहे हैं। अब मैं इसमें एक चम्मच दूध डालूंगी और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें दूध ज़रूरत के अनुसार डालना है, एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालना। मैंने दूसरा चम्मच दूध डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मेरा इसमें पूरा तीन चम्मच दूध लगा है। आप एक साथ अगर दूध डाल दोगे तो ये बिल्कुल लिक्विड जैसा हो जाएगा। आप ज़रूरत के अनुसार दूध डालते जाइएगा और इसे अच्छे से मिक्स करते जाइएगा। तो यहाँ पे मैंने तीन चम्मच दूध डाल के इसे डो की फॉर्म में कर लिया है। बिल्कुल चिकना डो हमारा तैयार हो गया है। अब हाथ पे थोड़ा सा घी लगाएंगे, ज़रा सा ही, और इस चकले पे भी लगा लेंगे, क्योंकि आज हम बना रहे हैं paneer roll. तो यहाँ पे उसमें से आधा मिश्रण लिया है और इसे डो बना लिया है। अब इसे दोनों हाथों से लंबा कर लेंगे, रोल की शेप दे देंगे।
आप रोल की जगह इसकी बर्फ़ी भी जमा सकते हो, लड्डू भी बना सकते हो, पेड़े भी बना सकते हो, आपको जो भी पसंद हो वो आप इसकी शेप दे सकते हो। तो आज मैं बना रही हूँ पनीर kaju roll, तो मैं रोल की शेप इसे दे दी है। तो यहाँ पे मैंने रोल तैयार कर लिए हैं। अब इसे ट्रे में रख देंगे। आप इसे थोड़ी देर पंखे के नीचे भी सेट कर सकते हो, नहीं तो इसे तुरंत भी खा सकते हो। मैं इसे कट कर ले रही हूँ। तो देखिए यहाँ पे मैंने कट कर ली। इतने माउथ वाटरिंग स्वीट बनी है, आप इसे देखते ही तुरंत बनाओगे। आप इसे चांदी के वर्क से भी सजा सकते हो, मैंने दोनों तरह से रखा है। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर।